हेलो, हाय, नमस्कार, प्रणाम, सत श्री अकाल, ओम साई राम, हर हर महादेव, जय माता दी। मैं Dr.Neetu Singh, आप सबका स्वागत है मेरे चैनल पे। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए और अगर आपको अब मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब अगेन ज़रूर करिए। कैसी लगती है वीडियो ये ज़रूर बताइए। वीडियो को हमेशा एंड तक देखिए। अगर आप एंड तक देखेंगे तभी आपको पता चलेगा कि वीडियो आपके मतलब की है और क्या वीडियो में कही जा रही है और कितना आपके लिए उपयोगी है, कितने लाभदायक है, तब पता चलेगा। इसलिए वीडियो को हमेशा एंड तक ज़रूर देखिए, सब्सक्राइब ज़रूर करिए। मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट कर रही हूँ कि अगर आप सब्सक्राइब करोगे तभी आप लोगों को आ, आ, मेरे नए वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। बेल आइकन प्रेस करिए और कैसी लगती है वीडियो ज़रूर बताइए। कई फ्रेंड्स का और कई लोगों का मेरे पास में मैसेज आया कि इतने निगेटिविटी, इतनी निगेटिव बातें सुनने के बाद और इतने सारे प्रॉब्लम्स आने के बाद आप इस तरीके से हंसते मुस्कुराते कैसे रहते हो, या पेशेंसली आप इतने आ, मतलब अच्छे से पेशेंट को कैसे हैंडल करते हो और फिर भी खुश रहते हो, फिर भी आपका दिनचर्या बिल्कुल खुशी वाली बनी रहती है। तो मैंने सोचा क्यों ना आज खुद अपने बारे में बात की जाए, क्या किस तरीके से मैं पेशेंट को हैंडल करती हूँ, क्या मेरी दिनचर्या रहती है, किस तरीके से मेरा टाइम जो है टाइम शेड्यूल मैं बनाती हूँ और किस तरीके से मैं अगर पेशेंट, क्योंकि प्रोफेशन ऐसा है कि आप सारे टाइम में जो है डिप्रेशन के पेशेंट, आपके एंजाइटी, ओवर थिंकिंग, मतलब बहुत सारी ऐसी बातें जो होती है आप सुनते रहते हो और वो सारे चीज़ों को आप सुनने के बाद कहते हैं ना कि जो आप जैसा सुनते हो तो कभी-कभी आपका माइंड वैसा ही हो जाता है, आप वैसे ही सोचने लग जाते हो। मैं बताऊंगी फ्रेंड्स, ऐसा होता है कई बार कि, कि कुछ हम बहुत डिफरेंट टाइप से पेशेंट आते हैं, बहुत सारी ऐसी बातें हम सुनते हैं और वो बातें कि हमारे दिमाग में ना चलता रहे। नहीं चलने का मतलब है नहीं चलेगा तभी हम ट्रीटमेंट दे पाएंगे, तभी उनका इलाज कर पाएंगे, तभी उनको थेरेपी दे पाएंगे या काउंसलिंग कर पाएंगे। उसके लिए हमें खुद अच्छा रहना पड़ेगा, खुद संयम से रहना पड़ेगा। तो इसके लिए क्या करना होता है या मैं क्या करती हूँ और किस लिए मैं खुश रहती हूँ, बहुत नॉर्मल नॉर्मल से फंडाज है जो मैं आप लोगों को बताती हूँ या मेरे मंत्राज है जो मैं आप लोगों को हमेशा बताती हूँ। वीडियो शुरू होती है तब बताती हूँ, एंड होती है तब बताती हूँ और बीच में होती है तभी बताती रहती हूँ। नॉर्मल सा है, मैं ज़्यादा कुछ करती नहीं। अब मैंने पहले कुछ टाइम ऐसा होता था, कुछ ऐसे प्रॉब्लम्स आए तो ऐसा नहीं है, जैसे एक ह्यूमन बीइंग है, सारे कोई परेशानी आती है तो हम सब घबरा जाते हैं। मेरे साथ भी होता था, बहुत ज़्यादा घबरा जाती थी, बहुत आ, मतलब आ, जो ज़रूरी नहीं है उतना टेंशन मैं लेती थी।
बट धीरे धीरे बहुत अच्छे से कंट्रोल हुआ। कंट्रोल कैसे हुआ? जब से मैंने मेडिटेशन करना शुरू किया, क्योंकि मेडिटेशन आपके लाइफ में चेंजेस लाता है, चमत्कार हो जाता है लाइफ में। तो एक आपको अपने सबसे पहले तो आपको अपने लाइफ का एक रूटीन बनाना होता है कि आप रूटीन बनाते हो। सेकंड कि आपको अपने पे वर्क करना होता है, सारे लाइफ स्टाइल को आपको जो परेशानी दे रही है या कोई टेंशन दे रही है तो उसको आपको चेंज करना होता है। जितना ज़्यादा हो सकता है कि हर बात में, क्योंकि अब प्रोफेशन ऐसा है तो हमें हर बात में पॉजिटिव बातें ढूंढनी है, हर जो कार्य है उन कार्य में पॉजिटिव थिंक लाना है। तो इसलिए जो कुछ भी हो रहा है तो हम अपोजिट उसका कि मान लो कुछ अगर बुरा हो रहा है तो उसमें अच्छा क्या है, तो वो अच्छा ही ढूँढने की कोशिश करते हैं और अच्छा ही हम ढूंढते हैं। तो ये होता है मेडिटेशन करने से आपका दिमाग बिल्कुल संयम रहता है, आपके कंट्रोल में रहता है। अगर आप वो तरीके से कर रहे हो, आप पेशेंसली कर रहे हो कि ध्यान की मुद्रा या ध्यान के यात्रा में जाना कठिन है, क्योंकि आप जब तक खुद पूरे ध्यान को केंद्रित नहीं करोगे, कई बार होता है कि ध्यान हम करने जाते हैं, मन विचलित हो जाता है, बहुत सारी चीज़ें सोचने लगता है उस टाइम में, क्योंकि हमें ध्यान में जाने का मतलब होता है खुद को संयम करना, खुद पे कंट्रोल पाना, खुद को पहचानना और खुद को खुशियों की साइड में लेकर जाना कि आप अगर हो तो आप किस लिए हो इस दुनिया में, आपको इस दुनिया में क्यों भेजा गया, आपको कैसे कर्मास करने हैं, आपको क्या ऐसा करना है जो इस दुनिया से जाने के बाद में आप अच्छे लोगों के नाम में गिने जाओ। तो ऐसे बहुत सी बातें होती है, वो कार्य जो आपको करना है तो वो जो आपने शुरू किया है तो उसको आपको एंड तक बड़े अच्छे से और बिल्कुल सार्थकता से आपको लेके जाना है, तो वो कैसे लेके जाना, तो बहुत सारी ऐसी बातें आती है जब हम ध्यान की यात्रा में जाते हैं या ध्यान में बैठते हैं। तो ध्यान करने का मतलब होता ही है कि आपको अपने आप के अंदर जो कमियाँ हैं उसको आपको टटोलना है, देखना है और फिर उसको ठीक करना है। तो जैसे ही आप ध्यान करना शुरू करते हो तो आपको अपने आप पे संयम आना शुरू हो जाता है, आप अपने आप को कंट्रोल करने लग जाते हो, आपका माइंड जो विचलित होता है या आपका माइंड जो नेगेटिव थॉट्स के साइड में जाता है वो कंट्रोल हो जाता है। इसी तरीके से मेरे साथ हुआ कि जिस तरीके से मैंने मेडिटेशन करना शुरू किया तो बहुत आराम से मैं उन बातों को जो बातें मुझे टेंशन देती है या कोई बातें जो कभी विचलित कर देती है वो क्षणिक मात्र के लिए आती है और फिर चली चली जाती है, क्योंकि सोल्यूशन मेरे पास है, वो समाधान मेरे पास है। और उस चीज़ों को कि कोई बात अगर आया तो वो दिमाग जहाँ प्रॉब्लम्स की कोई बात लाई तो प्रॉब्लम्स आई तो समाधान भी तो हमारे पास है, तो उसको मैं तुरंत लेके आती हूँ, तुरंत मेरे दिमाग में क्लिक होता है और फिर ठीक हो जाता है। और पता चलता है कि अगर ये आया है तो किस लिए आया, कोई प्रॉब्लम है, कोई मुसीबत है तो किस लिए आया है, और ये जाएगा तो कैसे जाएगा। ये सारी चीज़ें आती है। या आप लोग भी कर सकते हो, अपने माइंड को बहुत आराम से कंट्रोल में ला सकते हो। कुछ मेडिटेशन के लिए कुछ आप योग करो, और कुछ नहीं कर सकते हो तो आप ब्रीदिंग वाले, जो deep breathing in and out वाली जिस तरीके से होती है, आप ध्यान मुद्रा में सिर्फ बैठ जाओ, गहरी सांस लो, गहरी सांस छोड़ो और धीरे-धीरे अपने सांसों पे कंट्रोल करो। जब आप डीप ब्रीदिंग करते हो और ब्रीदिंग एक्सरसाइज करते हो तो भी आपका मन कंट्रोल हो जाता है और आपको अ, कुछ समझने के लिए और या कोई परेशानी आती है तो उसका समाधान ढूंढने के लिए आपका दिमाग अ, सही रहता है, मतलब सही दिशा में जाता है। तो और कुछ अगर आप नहीं करते हो तो आप यही करो, क्योंकि आपको आप एक अ, मतलब वायु मुद्रा बना लो। वायु वायु मुद्रा ये मुद्रा होती है। वायु मुद्रा बना के आप आराम से बैठ के डीप ब्रीदिंग आप कर सकते हो, ब्रीदिंग एक्सरसाइज कर सकते हो और कुछ नहीं करना है। आप अपने इष्ट का, महादेव का ध्यान करो और उसके बाद में आप अपने दिमाग को कंट्रोल करो, ब्रीदिंग पे आप ध्यान दो और ब्रीदिंग एक्सरसाइज करो। तो इससे बहुत फ़ायदा होगा आपका, मतलब जो सेहत तो सही रहेगा। कुछ चीज़ों के साइड इफ़ेक्ट है, लेकिन जब हम एक्सरसाइज करते हैं, जब हम योग करते हैं, जब हम प्राणायाम करते हैं, जब हम मेडिटेशन करते हैं तो इसके कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है, जबकि आपको ये सही दिशा में लेके जाता है, आपको सेहतमंद बनाता है और आप निरोग रहते हो। तो ये आप अपने रेगुलर के दिनचर्या में आप लेकर आओ। अब रही बात कि मान लो बहुत सारे ऐसे नेगेटिव बातें जो होती है वो हमें सुनने को मिलती है, बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती है, किसी के रिलेशन टूट जाते हैं, किसी में सुसाइडल वाली सुसाइड करने के थॉट्स आते हैं, कोई बहुत मतलब मानसिक तौर पे इतना परेशान है कि दूसरे को हार्म कर रहा है, खुद को हार्म कर रहा है। बहुत सारी ऐसी बातें होती है। रिलेशनशिप के बहुत सारे ऐसे पेशेंट आते हैं जो ब्रोकन हार्ट होते हैं और जो रिश्ता टूट जाता है उसके बाद उनकी जो जो वो डिप्रेशन में जाते हैं, जो काम करते हैं और वो काम में सफलता हासिल नहीं करते हैं, नीचे आ जाते हैं, तो वो उसके बाद में उन, वो किस तरीके से डिप्रेशन के साइड में चले जाते हैं। कुछ उन्होंने सोचा और उनका सोचा हुआ नहीं हो रहा है और उसके बाद वो मानसिक स्थिति उनकी ख़राब हो जाती है। तो बहुत डिफरेंट टाइप से बहुत ऐसे पेशेंट आते हैं जिसका मतलब मैं डिस्क्राइब करना मुझे मुश्किल है। और ऐसे पेशेंट आते हैं और इन सबों की बातें मुझे सुननी पड़ती है। जो भी है, आप मनोचिकित्सक हैं, उन सबको और वो सब कुछ ना कुछ अपने लिए करते हैं और जिसके कारण वो संयम रखे और आराम से वो उन लोगों की बातें सुने और सुनने के बाद में होती है कि आप सुनते हो, आप ट्रीटमेंट बताते हो, फिर भी आपके दिमाग में पेशेंट के लिए, क्योंकि आपका पेशेंट है और कैलकुलेशन चलता रहता है, दिमाग में कुछ ना कुछ बातें चलती रहती है। अब ये बातें हम पे हावी ना हो, इसके लिए बहुत ज़रूरी है कि आप प्राणायाम करो, ब्रीदिंग एक्सरसाइज करो, उसके बाद में नहीं आप तो वॉकिंग करो, मेडिटेशन करो। मेडिटेशन बहुत ज़्यादा मतलब हेल्प करता है आपको किसी भी निगेटिव बातों को दिमाग पे हावी होने से बहुत असर करता है। हमारा प्रोफेशन ऐसा है, बट मैं आम लोगों के लिए भी कहती हूँ कि आप लोग धीरे धीरे, क्योंकि ज़रूरी नहीं है, अगर आपको नहीं लगता है कि आप मेडिटेशन में जा रहे हो तो आप ध्यान करना शुरू कर दो। अगर आप ध्यान करते हो तो धीरे धीरे आप जानने लग जाओगे, समझने लग जाओगे खुद को, और फिर धीरे धीरे आप मेडिटेशन की साइड में जाने लग जाओगे। ध्यान की यात्रा आपको समझ में आने लगेगी। जैसे ही आप अपने अंदर उतरते हैं, अपने आप को पहचानते हैं, अपने आप को जानते हैं, तो उस तरीके से ही आप जैसे ही आपने अपने आप को पहचानना शुरू किया तो आप पहचानते धीरे धीरे आप फिर आपकी एक होती है ना कि आप और और ज़्यादा जानने की कोशिश में लग जाते हो। तो ऐसे अगर आपकी इच्छाएं जागृत होती है तो आप देखो कि आप धीरे धीरे मेडिटेशन अच्छा करते हो। जो बहुत ज़्यादा डिप्रेशन में, जो बहुत गहरे डिप्रेशन में है, जो सीरियस डिप्रेशन के पेशेंट है, उनके लिए मेडिटेशन अच्छा नहीं होता है। वो ज़्यादा मेडिटेशन में ना जाए, उनके लिए प्राणायाम, वॉकिंग एक्सरसाइज, ऐसे बाहर मॉर्निंग इवनिंग वॉक करना वो अच्छा रहता है उनके लिए। बाकी वो उनको ध्यान की यात्रा में जाना उनके लिए सही नहीं है। तो इसलिए ज़रूरी है कि सिर्फ आप ब्रीदिंग एक्सरसाइज करो, प्राणायाम करो और खुश रहो। बाकी की बात ऐसे होती है कि मैं कुछ अप, जैसे आपके इर्द गिर्द कुछ ऐसे सर्कल बनाओ जो सिर्फ मतलब आपको खुशियाँ दे, जो बहुत छोटी छोटी सी बात पे आप खुल के हंसते हो, खुल के आप इंजॉय करते हो, तो कुछ सर्कल आप ऐसे करो कि सीरियस लोगों से थोड़े से दूर रहो। जो सीरियस बात करके आपके माइंड को और मतलब ग्रसित ही करेंगे, आप सोचोगे परेशान में ही डालेंगे, परेशानी ही डालेंगे। बेटर है कि आपका सर्कल जो है वो सर्कल आपका बहुत आ, मतलब हंसी मजाक वाला हो, हल्के फुल्के बात पे भी लोग ठहाके मार के जहाँ पे हंस रहे हैं। मेरा सर्कल वैसा ही है। मुझे खुशी मिलती है कि ये लोग जो कुछ लोग हैं जिनकी वजह से ज़िंदगी बहुत इजी हो जाती है और कुछ तकलीफ़ें जो है जो हम अपने दिमाग पे हावी नहीं होने देते हैं, और इतने सारे निगेटिविटी बातें रोज़ रोज़ आप सुनते हो, रोज़ रोज़ आप समझाते हो, तो आपके दिमाग पे हावी नहीं होता है। तो कुछ ऐसे सर्कल हैं और जिनके से बात करके, जिनसे मिल के वो जो स्ट्रेस होता है, वो जो बातें होती है, वो जो निगेटिविटी होती है, वो कहीं ना कहीं चली जाती है।
बेहतर होगा कि आप म्यूज़िक सुने, डिफरेंट टाइप के आपको जो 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 आपको अच्छा लगता है। ज़रूरी नहीं है कि आप सैड म्यूज़िक सुनो, अच्छी म्यूज़िक सुनो, मोटिवेशनल म्यूज़िक सुनो, आप अध्यात्म की बातें जानो, कुछ अध्यात्म में क्या मतलब आगे, क्योंकि इतने नॉलेज तो होते नहीं हैं, तो बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो हमें अध्यात्म के बारे में बताते हैं, तो अध्यात्म के जानकारी लो आप, जो हमारे भगवान है क्या, कब, कैसे, ऐसे इस बारे में अगर आप जानते हो तो इससे आपका नॉलेज ही बढ़ता है। अच्छी चीज़ है, ये नहीं कि आप किसी साधु महात्मा के चक्कर में पड़ जाओ और वो फिर देखने लग जाओ, मैं वो नहीं बोलूँगी, क्योंकि आज के टाइम में इतना ज़्यादा ये पनपने लगे हैं, इन लोगों का मार्केट इतना मतलब धड़ल्ले से चलने लगा है कि समझ में नहीं आता है कि आखिर कोई और काम कर लो, अपने भगवान को मजाक बनाने की क्या ज़रूरत है। लेकिन लोग भगवान को भी मजाक बनाने लगे हैं। तो आप वहाँ सुने जहाँ पे आपको लगता है कि आप ज्ञान अर्जित कर रहे हो, उस साइड में जाके आप कुछ अच्छी बातें, अध्यात्म की बातें सुनो, म्यूज़िक सुनो। म्यूज़िक जितना ज़्यादा, क्योंकि गुड थेरेपी है म्यूज़िक आपके माइंड को रिलैक्स करने के लिए, आपको माइंड को बिल्कुल फ्री करने के लिए, पीसफुली साइड में, जॉयफुली साइड में ले जाने के लिए म्यूज़िक ना the best therapy है। अगर आपको लगता है कि आप परेशान हैं, म्यूज़िक लगा दो और इन्वॉल्व हो जाओ, दिमाग को बिल्कुल वहाँ केंद्रित कर लो और देखो जिस तरीके से म्यूज़िक आप लगाओगे उस तरीके का आपका माइंड हो जाएगा। इसलिए बिल्कुल आपको लगता है कि कभी परेशान हो तो बिल्कुल आप जिस पे आप इंजॉय कर सकते हो ऐसे म्यूज़िक लगाओ। तो बहुत सारे ऐसे चीज़ें हैं कि बिल्कुल मैं रूटीन में शामिल करती हूँ। मेरा मॉर्निंग का रूटीन होता है कि जब मेडिटेशन, योगा सारा कुछ हो जाता है मेरा, मेरे महादेव मतलब इष्ट मेरे महादेव है, मैं महादेव जी का सॉन्ग लगाती हूँ, आराम से बैठती हूँ, पहले सूर्य नमस्कार कर लिया, फिर मुझे अच्छा लगता है कि मैं बहुत अच्छे से मैं, क्योंकि सूर्य उस टाइम में मॉर्निंग में इतने तेज पे होते हैं, उनकी लालिमा इतनी आ, मतलब वो कहते हैं ना गुलाबी सी लालिमा एकदम से इतनी अच्छी लगती है, मॉर्निंग सुबह की बहुत प्यारी होती है। तो मैं एक वीडियो ज़रूर बनाती हूँ, एक फ़ोटो मैं ज़रूर क्लिक करती हूँ, क्योंकि वो मुझे अच्छा लगता है। और मैं जहाँ पे हूँ वहाँ पे जहाँ से सूर्योदय होता है, जहाँ से सूर्य मतलब आते हैं, उगते हैं जहाँ पे, वहाँ पे मैं हमेशा देखूँगी। तो वहाँ पे एक वेपर लाइट है, वहाँ पे देखोगे तो दो मतलब जो वहाँ पे पक्षी है वो आके बैठते हैं, वो हमेशा होते हैं। मुझे अच्छा लगता है उनको देखना। मैं वो एक वीडियो बनाती हूँ। मुझे चाय बहुत पसंद है, जो चाय मॉर्निंग की चाय होती है, उस चाय के साथ में सूर्य भगवान के साथ में और कुछ गुड इन्वायरमेंट के साथ में मैं एक वीडियो बनाती हूँ, उस वीडियो को मैं पोस्ट करती हूँ। तो कुछ चीज़ें जो मुझे अच्छी लगती है वो मैं ज़रूर करती हूँ। फिर जो मैं सुन रही होती हूँ महादेव जी के, अगर मान लो भजन मैं सुन रही होती हूँ, तो मुझे कुछ भजन बहुत ज़्यादा पसंद है। मोटिवेशनल आप शुरू करो, क्योंकि मतलब देखना शुरू करो, क्योंकि तब आप मोटिवेट होते हो। तो कुछ ऐसे महादेव के हैं सॉन्ग जो आप सुन सकते हो और उस पर आप मतलब मोटिवेट हो, क्योंकि वो एनर्जी आती है। जैसे आप कुछ एनर्जेटिक सॉन्ग सुनते हो तो वही ऊर्जा आप ग्रहण करते हो, तो वैसे ही एनर्जेटिक आप सॉन्ग सुनो, जैसे ही आप सुनोगे तो उस टाइम में आपको वो एनर्जी आएगी। तो मैं बहुत सुनती हूँ, एक महादेव जी का ही है या मोटिवेशनल सॉन्ग है, आरंभ है प्रचंड है, मुझे बहुत पसंद है। और मैं वही मतलब वो ऐसे सुनती हूँ और उसके लाइन बाय लाइन ना वो स्ट्रेंथ मेरे अंदर आता है हर मॉर्निंग, हर दिन वो एक ऊर्जा मैं ग्रहण करती हूँ। तो आप इस तरीके से सुन सकते हो और अपने आप को चेयरअप कर सकते हो, ऊर्जामान कर सकते हो और सकारात्मक सोच के साइड में ले जा सकते हो। इस तरीके से करो। फिर मॉर्निंग में अगर आप उठते हो तो अपने आप को देखो और अपने आप को बिल्कुल अच्छे से, ऐसा कि आज बहुत ही खूबसूरत लग रहा हूँ या लग रही हूँ मैं, ऐसे देखो। और फिर मॉर्निंग में कुछ ऐसे ही अपने आप से ही बात करो, कुछ ऐसे पॉजिटिव बात आप अपने आप को कहो कि आज ये करना है, ये होगा, मुझे पता है कि ये होगा, मुझे पता है कि ये काम हो सकता है, मेरे में ये क्षमता है, बहुत ताकत है, मेरे जैसा कोई नहीं, जो भी है वो मैं हूँ। सच में मैं कितने अच्छे सारे मुसीबत को मैं झेल जाती हूँ और कितने अच्छे से यही चीज़ें मुझे दूसरे को भी बतानी है, ये आपको बोलना है ऐसे करके कि जैसे मैं सारी मुसीबतों को दरकिनार कर देती हूँ, मैं निकल जाती हूँ बाहर, वैसे ही मुझे दूसरे को भी बताना है कुछ बातें ऐसे। तो इस तरीके से आप जब बोलोगे, जब हम बोलते हैं तो वो पॉजिटिव ऊर्जा जो होती है वो हमारे इर्द गिर्द होती है, वो सराउंडिंग घूमती है, वही आपके दिमाग में जाता है। फिर वो दिमाग आपका जो आपने पॉजिटिव कुछ बातें बोली है वही ग्रहण कर लेता है और वही सारे टाइम जो आपने मॉर्निंग में किया वही सारे टाइम आपका बना रहता है। तो इसीलिए हमेशा पॉजिटिविटी के साथ में उठो, पॉजिटिव बात बोलो, ऊर्जा वाली आप जो ऊर्जामान चीज़ें हैं वो आप सुनो, ऊर्जा वाली बातें आप बोलो। जिस तरीके से बोलोगे, जैसे मैं हमेशा कहती हूँ कि मॉर्निंग में जब आप उठते हो अपने बैल्कनी में आओ, आप दोनों हाथ फैलाओ और ऊपर आप वो अफर्मेशन आप भेजो, आप कुछ बातें बोलो, हमेशा हर दिन शुक्रिया अदा करो भगवान का। जब मॉर्निंग उठती होती है और जब आप उठते हो तो हमारी जो साँसें चल रही होती है, हमें अपने आप को जीवित महसूस करना ये सबसे बड़ी बात है कि आज एक बार फिर से मैं मॉर्निंग में जीवित हूँ, इसके लिए भगवान आपका बहुत शुक्रिया। ये आंखें जो मेरी सलामत है, जो मैं ये दुनिया, ये प्रकृति, ये सब कुछ देख पा रही हूँ, उसके लिए बहुत शुक्रिया। ये साँसें जो मेरी चल रही है उसके उसके लिए बहुत शुक्रिया। ये जो मैं कान, मेरे कान है जो सलामत है आज अभी, जो अच्छी बातें सुन रहे हैं, जो ये आ, आ, मतलब ये हवाओं का चलना, ये चिड़ियों की चहचहाने की आवाज़, ये लोगों की आवाज़, ये सुंदर संगीत सुनने की आवाज़, इन सबको जो मैं सुन पा रही हूँ उसके लिए आपका शुक्रिया। ये जो मेरे पैर है जिनसे मैं चल पा रही हूँ उसके लिए शुक्रिया। ये जो मेरा पूरा शरीर सलामत है उसके लिए शुक्रिया। क्योंकि अगर आप सलामत हो, अगर आप इस दुनिया में विराजमान हो, आप दुनिया में अगर हो, आपकी, आपका मतलब अस्तित्व इस दुनिया में है, तो वो सबसे बड़ी बात है। और उसके लिए हमें ऊपर वाले के लिए अपने इष्ट का शुक्रिया अदा करना हर दिन ज़रूरी है, हर रात ज़रूरी है। आप हर रात शुक्रिया अदा करके सो कि शुक्रिया आपने कहा पूरे दिन के कार्य के, पूरा दिन आपका अच्छा रहा, बहुत बेहतर रहा, जो भी उतार चढ़ाव आए वो ज़िंदगी है और ऐसे उतार चढ़ाव आते रहेंगे, उसका सामना करती रहूँगी और उसका उस जो कोई प्रॉब्लम आए उसके समाधान भी मैं निकालती रहूँगी, बस आपका साथ बना रहे। आप इस तरीके से आप ऊपर अफर्मेशन भेजो, आप मॉर्निंग में करो, आप इवनिंग में करो, कुछ ऐसी नॉर्मल बातें जो आपको लगे कि आप भगवान से बातें कर रहे हो। चार से छः लाइन आप इस तरीके से लिख के रखो हर दिन, हर दिन नई बातें निकालो, हर दिन नई बातें बोलो, देखो कितना ईजी हो जाता है। सारे गम, सारे तकलीफ, सारे दुख बहुत ज़्यादा आपके दिमाग से निकल जाएगा, बहुत जल्दी निकल जाएगा और बहुत हल्का महसूस करोगे। सारी तकलीफ़ों को बहुत आराम से आप झेल पाओगे, निकाल पाओगे और बहुत आराम से एक सरल तरीके से अपनी ज़िंदगी को जी पाओगे। होप कि आप लोगों को मेरी बातें अच्छी लगती होगी। बहुत ही आपस में जिस तरीके से हम आपस में बात करते हैं, मेरे वीडियोस ऐसे होते हैं। अगर आप लोगों को अच्छा लगता है, आप लोगों को लगता है कि आपकी ज़िंदगी में मेरी बातें कुछ आ, मतलब सहायता दे रही है, कुछ आ, कोई कुछ बातें कारगर हो रही है, लगता है कि कुछ बातें सुन के आप उस चीज़ों को अडॉप्ट कर रहे हो और अडॉप्ट करने के बाद में आपका लाइफ बहुत ईजी और बहुत खुशियों से भरा हो रहा है, ऊर्जामान हो रहा है, सकारात्मक हो रहा है, तो प्लीज़ कमेंट्स बॉक्स में आके ज़रूर बताओ। इससे हमें भी मोटिवेट, हम भी मोटिवेट होते हैं और आगे आपके लिए फिर वैसी वीडियो बनाने की कि और ज़्यादा हम अच्छे तरीके से आपके लिए वीडियो बनाएं और आप लोगों के काम आए। तो ये ज़रूर दिमाग में रहता है, क्योंकि अगर क्योंकि अनुभव से ही लोग सीखता है। कोई किसी के पास अगर अनुभव है, आपके पास अगर ज्ञान है, अगर आप बांटते हो, क्योंकि ये बांटने की चीज़ है। अगर जैसे कोई जैसे टीचर होते हैं, मान लो जैसे डॉक्टर है, टीचर है, आ, आ, सारे जो नॉलेजेबल बंदे, जो साधु महात्मा, तो वो चीज़ें हैं जो जो जानते हैं, जो नॉलेज नॉलेज रखते हैं, तो वो अपने ज्ञान को बांटते हैं, अनुभव को बांटते हैं और उस अनुभव से आप कुछ सीखते हो। आपको सीखना भी चाहिए जहाँ पे आपको लगता है, क्योंकि सीखने की कोई उम्र नहीं होती है। हम जब तक हमारी सांस चलती है, जब तक हम जीवित हैं इस दुनिया में, तब तक हम सीखते हैं। पूरी तरीके से कोई भी ऐसा नहीं है कि परिपूर्ण है, परफेक्ट है, कोई भी नहीं है। हर किसी को सीखना चाहिए और सीखने की एक आपके अंदर एक क्षमता होनी चाहिए, एक बात होनी चाहिए कि नहीं मुझे ये बात सीखनी है और आज ये बातें सीख के अच्छा लगा। होप कि आपको Dr.Neetu Singh की वीडियो अच्छी लगती होगी।
कमेंट्स बॉक्स में आप ज़रूर बताएंगे। हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, ज़िंदगी को जिंदा दिल से जीते रहिए, एक दूसरे का साथ देते रहिए। ज़िंदगी एक मिली है, इस एक ज़िंदगी को जितने सकारात्मक तरीके से, जितने ऊर्जामान तरीके से और जितने आप सही दिशा में ले जाने के तरीके से जियोगे, जितना खुश होके जियोगे, आपकी आयु उतनी लंबी होगी और आपके अकाउंट वहाँ जो भगवान के ऊपर जो आपका रजिस्टर है वो भरता रहेगा आपके अच्छे कर्मों से, आपके अच्छे पुण्य से। आप अगर खुश हो, अगर आप अच्छे हो, क्योंकि अगर आपको खुश रहना बहुत ज़रूरी है, तो अगर आप खुश हो, आप ऊर्जामान हो, आप सकारात्मक सोच वाले हो, तो आप पूरी दुनिया को उसी नज़रिए से देखोगे और आप दुनिया को वही चीज़ आप दोगे। तो होप कि आप लोगों को मेरी वीडियो अच्छी लगी हो और तब तक के लिए कि आगे आप लोगों के लिए फिर कुछ अच्छी और आ, सच्ची बातें, बहुत हल्की फुल्की और सच्ची बातें मैं लेकर आ पाऊँ, तो उसके लिए आज इस वीडियो में मैं विदा लूँगी। मिलती हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव, जय माता दी। हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए।